Hello friends, standard eleven chapter number four, जिसमें हमने ट्वेंटी एग्जाम्पल तक देखा हुआ था। उसके बाद जो एग्जाम्पल है ये कंबाइन, कंबाइंड स्टैंडर्ड डिविएशन है, वो करने की जरूरत नहीं है, बराबर। वो थर्टी परसेंट में से वो माइनस कर दिया है, यानी हमें सिर्फ ये क्या करना है कि, अ, आगे की जो भी सब मेथड थी वही करनी है और ये जो कैंसिल करवाया वो करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ अब ट्वेंटी फोर नंबर का एग्जाम्पल करते हैं, जिसमें क्या लिखा हुआ है कि हमें ये सब एक्स बार और एस तो वैसे फाइंड कर पाएँगे, जिसमें x bar plus minus S ये नया हमें फाइंड करना है। यानी क्या होगा, ये जो फर्स्ट अमाउंट दिया वो एक्स दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है और सेकंड दिया हुआ है एफ दिया हुआ है, बराबर। तो यहाँ दोनों का मल्टीप्लाई करना है, एफ इंटू एक्स यानी क्या होगा F X two into one यानी two, three into two six, three into three nine, four one जा फोर, फाइव वन जा फाइव, बराबर। ये एफ एक्स हमें मिल गया। अब इसका टोटल करेंगे twenty six divide by N is equal to क्या आएगा टेन, यानी हमें एक्स बार मिल जाएगा। X bar is equal to sigma F X upon N, twenty six divide by ten यानी टू पॉइंट सिक्स, ये एक्स बार मिल गया। अब इसके लिए हमें एफ एक्स का स्क्वायर करना पड़ेगा। एफ एक्स का स्क्वायर यानी क्या होगा, एफ एक्स इंटू एक्स, यानी एफ एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई करना है, बराबर, यानी एक्स का स्क्वायर है, एफ का स्क्वायर नहीं है, यानी टू वन जा टू, सिक्स टू जा ट्वेल्व, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, फोर फोर जा सिक्सटीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टोटल करेंगे एटी टू, यानी एस स्टैंडर्ड डिविएशन के लिए S is equal to root में sigma F X square upon N minus X bar square. ये एफ एक्स स्क्वायर कितना दिया एटी टू डिवाइड बाई टेन, यहाँ टू पॉइंट सिक्स का स्क्वायर बराबर एक्स बार दिया है वो, चलो यहाँ एट पॉइंट टू आएगा माइनस टू पॉइंट सिक्स का स्क्वायर कितना आएगा six point seventy six, okay minus करो वन पॉइंट फोर फोर और उसके रूट की साइन दबा देनी है, यानी क्या होगा one point two, S is equal to one point two. यानी क्या करेंगे हम, अब ये तो कॉमन था, ये हमने आगे भी सीख लिया था, पर नया ये है कि हमें लिमिट फाइंड करनी, यानी एक्स बार माइनस एस और एक्स बार प्लस एक्स दोनों फाइंड करना है। पहले माइनस करेंगे उसके बाद प्लस करेंगे, यानी टू पॉइंट सिक्स माइनस वन पॉइंट टू यानी वन पॉइंट फोर और एक्स बार प्लस एस यानी टू पॉइंट सिक्स प्लस वन पॉइंट टू यानी थ्री पॉइंट एट आएगा, बराबर। यानी उसकी लिमिट क्या हुई, आ, वन पॉइंट फोर से लेके थ्री पॉइंट एट तक, बराबर। तो वो हमारी लिमिट हुई। पर यहाँ क्या बोला हुआ है, the total number of the days a percentage of the having the accident within the limit, बराबर। यहाँ वन पॉइंट फोर से लेके थ्री पॉइंट एट तक, यहाँ क्या लिखा हुआ है वन पॉइंट एट से लेके थ्री पॉइंट, यानी ये दोनों आएँगे थ्री और थ्री यानी सिक्स आएगा। और सिक्स को हमें क्या करना है, ये फाइंड करना है परसेंटेज में, six divide by ten into hundred यानी सिक्सटी परसेंटेज बराबर? परसेंटेज बोला है इसलिए ये एक्स्ट्रा किया, तो ये याद रखना है, यानी ये 1.4 यानी 1 से ज्यादा, बराबर, और 3.8 यानी 4 से कम, यानी ये दोनों ही आएँगे, दोनों को टोटल करके उसका परसेंटेज फाइंड करना है। 6, ये 6 डिवाइड बाय 10 इंटू 100, यानी 16% ऐसे लोग हैं कि जो एक्स बार और एस के बीच में आते हैं, बराबर। यानी उसके बाद 25 नंबर में, 25 नंबर में करेक्ट करना है, तो वो कैसे करेंगे, यहाँ देखो the mean number of the unit produce by 100 workers, total workers कितने हैं 100, factory per day 60 units and its standard deviation 10, बराबर, यानी एन दिया है, ये एक्स बार दिया हुआ है, अरे वर्कर दिया हुआ है, और मीन का एक्स बार दिया हुआ है, और यहाँ एस दिया हुआ है, बराबर। It was a notice that two worker have actually produce 30 and 20 units, but it was a registered 5 और 45, बराबर। ये प्रोड्यूस किया हुआ है पर उसने रजिस्टर्ड कितना किया, 5 and 45। By considering they this find the correct the mean and standard correct standard deviation of the number of the produce. तो हमें सिंपल चीज है, पहले क्या करेंगे, एन और एक्स बार से ये जो सिग्मा एक्स और सिग्मा एक्स बार हम फाइंड कर देंगे, यानी X bar is equal to sigma X upon N, N 100 दिया है, एक्स बार दिया है 60, ये दोनों का मल्टीप्लाई करने से sigma X is equal to क्या आएगा, 6000, बराबर, ये 6000 मिल गया सिग्मा एक्स। सेम वे से यहाँ S is equal to root में सिग्मा एक्स का square upon N, X bar is equal to 60, यहाँ रूट है तो यहाँ स्क्वायर हो जाएगा, 10 का स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा 100, सिग्मा एक्स अपॉन वैसे ही रहेगा और अपॉन 100, यहाँ 60 का स्क्वायर 3600, ये माइनस है तो क्या हो जाएगा प्लस, यानी ये दोनों का प्लस कितना होगा 3700। ये डिवाइड में तो मल्टीप्लाई में आ गया, मल्टीप्लाई करेंगे तो sigma X square is equal to ये अमाउंट रहेगी। अब हमें क्या करना है कि sigma X sigma X square दोनों मिल गए, तो उसमें से जो गलत थे 5 और 45 थे जो गलत थे वो माइनस किया, और जो सही थे वो हमने क्या किया प्लस किया, यानी ये करेक्ट हो गया, वही अमाउंट आ रही है पर यहाँ स्क्वायर में अलग आ रहा है, बराबर। जो माइनस थे उसका स्क्वायर हमने माइनस किया, जो प्लस थे उसका स्क्वायर हमने क्या किया प्लस किया, बराबर। यहाँ प्लस स्क्वायर करके यहाँ माइनस प्लस करते हैं तो यानी three lakhs sixty nine thousand two fifty आ रहा है। अब करेक्ट मीन फाइंड करने के लिए 6000 डिवाइड बाय 100 यानी 60, वही अमाउंट आएगी, बराबर, उसमें कोई चेंजेस हुआ नहीं। पर स्टैंडर्ड डिविएशन में रूट में correct sigma X square minus upon N minus correct X bar square, ये वैल्यू लिख दी।
डिवाइड बाय एन हंड्रेड ये सिक्सटी का square three six double zero minus करो ninety two point five root निकालो nine point six one seven seven. Point के पीछे हमें कितने डिजिट लिखने हैं? टू डिजिट यानी क्या होगा? नाइन पॉइंट सिक्सटी टू आ जाएगा, बराबर? अब उसके बाद ये जो मीन वाला है, वो करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सब साथ में दिया।